भी देखना है। अरे क्या कहना है, मेरी भी अहलिया है। हा? मतलब कि शाल सिर्फ आप नसीम साहब की अहलिया को दे रहे हैं। अच्छा, बड़े अक्लमंद किस्म के, बस एक माहौल बन गया। देखिए ये जीशान लड़का है, बहुत अच्छा है। एक लड़का देखिए आयत islamic चैनल चला रहा है, बहुत अच्छा लड़का, शाहिद नाम का ना। आप लोग सब्सक्राइब कीजिए। और क्या क्या इंग्लिश तो मुझको उतनी आती नहीं है, आप लुकमा मत दीजिए, इसलिए कि हजरत ये दस्तार बंदी का जलसा है। एक है हाफिज, एक है खुदा हाफिज। याद रखिएगा, एक है हाफिज, एक है खुदा हाफिज। अब हाफिज कौन है, खुदा हाफिज कौन है, ये भी समझ लीजिए। जो रमजान में नमाजे तरावी में कुरान सुनाए वो हाफिज है, और जो हाफिज होकर नमाजे तरावी में कुरान नहीं सुनाए वो खुदा हाफिज है। अब रमजान आए तो फैसला आपको करना है कि हाफिज साहब आए कि खुदा हाफिज साहब आए। बड़ी मेहनत के बाद एक जलसा होता है, बड़ी मेहनत के बाद मैं लायक मुबारकबाद देता हूँ मदरसा अहले सुन्नत गुलशन रजा Raghunathganj नबीगंज नबीनगर। अगर गंज ही कह दिए तो इसमें क्या दुख, लुकमा क्यों दे रहे हैं? अजीब हैरत है। मैं छब्बीस साल से तरावी पढ़ा रहा हूँ, आपकी दुआ से आज तक लुकमा नहीं मिला है, यहाँ मिल रहा है। जब तब लुकमा जहाँ देना चाहिए वहां नहीं दे रहे हैं। अरे लुकमा तो वहां जाकर के देना चाहिए जहां लड़के शराब के अड्डे पर जाकर शराब पी रहे हैं। बड़ा बुरा हाल है कसम खुदा की आज अपने मुआशरे का बड़ा बुरा हाल है। अगर मेरी बात, मैं गुफ्तगू कर रहा हूं, मैं तकरीर नहीं कर रहा हूं, तकरीर का वक्त खत्म हो गया, सिर्फ आपसे बात करनी है। अगर मेरी बात आपको खराब लगे तो माफ कर दीजिएगा, और अगर नहीं भी माफ कीजिएगा तो मेरा कर क्या लीजिएगा। मैं आपका इमाम तो नहीं हूं कि जब चाहिएगा भगा दीजिएगा।
तो बड़ी मेहनत के बाद इस जलसे का एहतमाम किया है और रात के दो बज गए। याद रखिएगा, बारह बजे के बाद दो ही लोग जागते हैं, बारह के बाद दो लोग जागते हैं, एक सियाना जागता है और दूसरा नबी का दीवाना जागता है। बहुत पहले किसी ने कहा था कि सारी दुनिया को नींद आ गई, उनका दीवाना बेदार है, अब खुद ही फैसला कीजिए कि कौन जन्नत का हकदार है। ओरिजिनल लोग बैठे हुए, ओरिजिनल लोग, ओरिजिनल लोग बैठे हुए, चूंकि पीरे तरीकत की आमद आमद है और उनके नबीरे तशरीफ ला चुके। आज पूरे इलाके में जो जलसा जुलूस का माहौल है, मस्जिदों से फज्र के बाद सलाम की आवाज आती है, जलसों में नारा लगते हैं, बारह रबीउल अव्वल में शरीफ में जुलूस निकलता है।
मत थूक दिए।
ये हुजूर सिराजे मिल्लत की बेपनाह मेहनत का नतीजा है, मेहनत का नतीजा है। उन्होंने फल, उन्होंने दरख्त लगाया, आज उसका फल शोरा खुतबा खा रहा है। ये मेहनत है। तो उनके शहजादे की आमद आमद है, उनकी आप जियारत करेंगे। आप एक बात बताएं, ये ग्यारहवीं शरीफ का महीना है, इससे पहले जो है मुहर्रम का महीना गुजरा। ग्यारहवीं से पहले बोलिए कौन सा मुहर्रम गुजरा? मुहर्रम का। जोर से बोलिए मुहर्रम का। देखिए इस कौम का हाल देखिए, क्या होगा आखिर, आप लोग जा कहाँ रहे हैं? ग्यारहवीं से पहले मुहर्रम, तो आप बोलिएगा ना भाई कि बारह रबीउल अव्वल शरीफ है, आपको याद दिलाना है भाई कि आप जा कहाँ रहे हैं। आप आशिक रसूल हैं? बोलो ना भाई, हाँ या नहीं, कुछ बोलो, आपको भी बोलना। आप आशिक रसूल हैं, सच्चे आशिक हैं? कुछ लोग होंगे, मैं नहीं मानता, इसलिए नहीं मानता कि जो नबी का आशिक होगा वो जुआड़ी नहीं होगा, और जो जुआड़ी होगा वो नबी का आशिक नहीं होगा। बारहवीं शरीफ में जुलूस निकलते हैं, बहुत बुरा हाल है। जुलूस निकलना चाहिए, निकलना चाहिए। अभी तबीब साहब कुछ महीना पहले, बहुत अच्छे नकीब है तबीब साहब, अल्लाह सलामत रखे, खूब बरकत दे, खूब तरक्की दे। हमारे हजरत अल्लामा तजम्मुल साहब जो अल्हम्दुलिल्लाह खुद बहुत अच्छे खतीब हैं, ये इनका बड़ापन है कि ये मुझ जैसे छोटों लोगों छोटे लोगों की तकरीर बैठ करके सुन रहे हैं। अल्लाह की रहमत शबनम बनकर इनके गुलिस्तान हयात पर बरसती रहे। चूंकि बीच बीच में उर्दू इसलिए बोलना पड़ रहा है ताकि स्टेज पर बैठे उलमा समझे कि मैं भी कुछ पढ़ा लिखा आदमी हूँ, मकसद यही है, है ना, वरना मैं आ रहा हूँ आपके तरफ। बहुत अच्छा पढ़ा अजमत रजा भागलपुरी साहब ने, बहुत अच्छा पढ़ते हैं और बहुत अच्छा हजरत Nasim Sahar Gayawi साहब भी पढ़ते हैं। सब लोग अच्छे हैं स्टेज पर जितने हैं, याद रखिएगा। मैं अपनी बात बता रहा हूँ, हर शायर, हर मुकर्रिर, हर नकीब को चाहिए कि स्टेज पर बैठे हुए उलमाए कराम को टॉर्चर नहीं करे। कि आप सुभान अल्लाह कहिए, काहे ला ये जबरदस्ती सुभान अल्लाह कहे। आप जो बोल रहे हैं उससे ज्यादा ये लोग जान रहे हैं। ये तो इनकी मेहरबानी है कि भाई बैठे हुए हैं। अजमत भाई, एहसास कमतरी मुब्तला मत कीजिए, पैसा दिखा के रखिए उसको भाई, है ना, कौम का पैसा है, आप दिखा रहे हैं। ये लोग सब के सब अच्छे हैं। कुछ दिन पहले, जैसे आजकल बारह रबीउल अव्वल शरीफ में जुलूस निकलता है, मैं तकरीर नहीं आपसे बात कर रहा हूं। देखिए शहरों में लोग मोटरसाइकिल लेकर के, ये सरकार की आमद का जुलूस है, कोई मुहर्रम का खाना नहीं है। आप जुलूस निकाल रहे हैं, मोटरसाइकिल कर लेके हर्रे हुर्रे कर रहे हैं। हंसो मत, अगर मैं गलत बोल रहा हूं तो तुम मेरी गिरफ्त करो, अगर मैं सही बोल रहा हूं तो इस्लाह करो। रिएक्शन की जरूरत नहीं है, एक्शन की जरूरत है। ये बच्चे हमारे, ये नौजवान लड़के जानते नहीं है, इसको समझाना है प्यार से, इसको समझाना है मोहब्बत से। आप जुलूस निकाल रहे हैं, सड़क जाम, फोर व्हीलर है आप रास्ता नहीं दे रहे हैं, टू व्हीलर है आप रास्ता नहीं दे रहे हैं, एम्बुलेंस वाला हक तो यह है कि सायरन दे रहा है, पेशेंट बैठा हुआ है, आप रास्ता नहीं दे रहे हैं। आखिर आप जुलूस निकालकर मैसेज क्या देना चाहते हैं?
क्या देना चाहते हैं मैसेज, क्या पैगाम देना चाहते हैं? होना तो ये चाहिए कि अगर कोई एम्बुलेंस किसी मरीज को लेकर के आ रहा है तो आप अपने जुलूस को रोक दीजिए और कहिए जुलूस बाद में जाएगा, एम्बुलेंस में बैठा हुआ मरीज पहले जाएगा। जब आप इस तरह से जुलूस निकालेंगे, लोगों को सेट देंगे, तो लोग खुद ब खुद कहने पर मजबूर होंगे कि जब मुसलमान इतना अच्छा है तो मजहब इस्लाम कितना अच्छा। ये आपको मैसेज देना है, ये आपको पैगाम देना है। क्या आपके हल्ला करने से इस्लाम फैल गया? क्या आपके हंगामा करने से इस्लाम फैल गया? ए लड़का, तुम्हारे जाने से इस्लाम फैला है? समझा रहा बकलोल जा रहा है उधर इस्लाम फैलाने। बाप जो घर बना दिया दो कट्ठा में, ढाई कट्ठा में, तो घर तो नहीं फैला सक रहा है। बैठो खामोशी से, बात सुनो, बात सुनो, मैं समझा रहा हूं, आपसे बात कर रहा हूं। कितनी मेहनत की है हाफिज गुलाम सरवर साहब ने। कहाँ है हाफिज गुलाम सरवर साहब? ये पतला दुबला आदमी अगर टेबल फैन के सामने इसको रख दीजिए तो इसकी हवा से ये उड़ जाएगा। मगर इन्होंने मकतब में, दारुल उलूम नहीं है, मदरसा नहीं है, मकतब में सिर्फ छह हजार रुपया तनख्वाह में इतनी मेहनत की, इतनी मेहनत की कि मकतब से एक बच्चे को हाफिज़ कुरान बना दिया। Raghunathganj के मुसलमानों, तुम सलाम करो इस शख्स की मेहनत को, सलाम करो। और इस खुशी में अगर वाकई इनकी मेहनत पे तुमको रश्क आ रहा है तो सबसे पहला काम ये करना कि इनकी तनख्वाह में इजाफा कर देना, ताकि आज एक बच्चे दो बच्चे निकले, ये इतनी मेहनत करे कि आने वाले दिनों में तुम्हारे मकतब से हाफिज की शक्ल में दस दस हुफ़ाज़ कराम आगे बढ़ करके निकल। ये मेहनत कर रहे हैं। रुक जाइए, रुक जाइए, जहां मुझको लगेगा कि तकरीर मेरी अच्छी हो रही है हम खुद नारा मार लेंगे, है ना। हाँ, एकदम टेंशन मत लीजिए तभी भाई, है ना। आप मेहनत कीजिए, इनकी मेहनत को सलाम कीजिए। बच्चे हाफिज बने। क्या है कुरान का एजाज। आज आप देखिए, सुबह होती, घर से दो बच्चे निकलते हैं, ये बच्चा जा रहा है, ये बच्चा है कि किसी का बचा कुचा है, पता कर लीजिएगा, है ना। हाँ, जा बेटा जल्दी से जाओ या बैठो। आज सुबह होती है, एकदम संजीदा हो जाइए आप, संजीदा होकर के मेरी गुफ्तगू आप समाप्त कीजिए। बहुत हल्ला हो चुका, बहुत नारे लगा चुके आप, कितना आपके नारे से फायदा हुआ ये मैं जानता हूं, कितना फायदा हुआ, बहुत नारे लगा लिए, क्या मैसेज आपने दिया। खुदा की कसम, मिंबर रसूल से कसम खा करके कह रहा हूं कि जब रास्ते से गुजरते हैं, एक जगह अल्लामा जमील साहब किबला, मैं देखा चार पांच मोटरसाइकिल खड़ी है जिसपे लिखा हुआ है के जी एल। मैंने कहा के जी एल लगता मुसलमान की गाड़ी है, यहाँ खड़ी है। तो जो गाड़ी से ले जा रहा था, जब उसने बताया लगा कि जमीन फट जाए। कहा हजरत ये शराब खाना है। मैंने कहा ये शराब खाना और ये गाड़ी मुसलमान की? कहा ये लोग शराब पीने के लिए आए हैं। मैंने कहा कितना बेहया है वो, कितना बेशर्म है जो नहीं भी जानता है कि पीने वाला मुसलमान है। तुमने गाड़ी में के जी एल लिख करके गाड़ी उस जगह लगाकर ये बता दिया कि पीने वाला मुसलमान है। कब तक बदनाम करोगे कौम मुस्लिम को? कब तक? क्या हाल है तुम्हारा, तुम्हारे समाज का, माशरे का? बहुत आसानी से इस्लाम नहीं मिला है। वान सलाम बेटा रख दो, बीस रुपया के लिए क्या झुकाओगे? बहुत आसानी से, बहुत आसानी से इस्लाम नहीं मिला है। और याद रखना, ये मैं नहीं मेरा ईमान बोलता है, नूरे मोहम्मदी से कुरान बोलता है। और इस्लाम जैसा मज़हब है दूसरा तो लाओ, ये मेरे मुस्तफा का फरमान बोलता है। लाओ इस्लाम जैसा मज़हब, बड़ा मुसलमान। कैसे इस्लाम फैला, कैसे फैला? तुम्हारे नारा लगाने से, तुम्हारे अल्लाह हंगामा करने से, मुहर्रम में ढोलक पीटने से, सिर्फ झंडा गाड़ देने से। जरा एक झलक देखो, तुम्हारा अखलाक कहाँ है, तुम्हारा वो किरदार कहाँ है? यहाँ बहुत सारे बूढ़े लोग बैठे हैं, पूछो। आज लोग कह रहे हैं आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। मैं कहता हूं आगे मत बढ़ो, पीछे हटो, पीछे हटो, पीछे बढ़ो। ये गौसे पाक के नाम का जलसा है। इराक अमेरिका की लड़ाई सदर सद्दाम हुसैन के वक्त हजरत शायद उन्नीस सौ अट्ठासी में या नब्बे में कब हुई थी?
अठासी में हुई थी ना, उन्नीस सौ अट्ठासी में, गौर से सुनिएगा, जब इराक अमेरिका की लड़ाई हो रही थी तो जब अमेरिका का बम गिरता था तो सायरन बजता था, सीटी बजती थी। जिस इलाके में बम को गिरना था तो लोग अलर्ट हो जाते थे कि अब यहीं पे बम गिरेगा। तो सदर सद्दाम हुसैन अल्लाह गरीक़ रहमत फरमाए, वो सरकार गौसे आजम की बारगाह में हाजिरी देने के लिए पहुंचे। ठीक सायरन बजा, वहीं पे घंटी बजी कि अब अमेरिका का बम जो है गौसे पाक के अहाते में गिरने वाला है। उन्होंने मज़ार शरीफ की चादर उड़ाई, ओढ़ लिया, उठा के ओढ़ लिया। बम गिरा। गौसे आजम के के मजार का जो कैंपस है उसी में बम गिरा, जमीन फटी, बम नहीं फटा, बम अंदर चला गया। हैरत की बात है। एक आशिक ने कहा कि अगर बम का काम है गिरना, गिर के फट जाना, अगर गिरा तो फटा क्यों नहीं, और अगर फटना नहीं था तो गिरा क्यों? तो एक आशिक ने कहा सुनो, वो गिरा था अमेरिका के हुक्म से, वो गिरा था अमेरिका के हुक्म से, और फटा नहीं गौसे पाक के हुक्म से। मेरा गौस कल भी जिंदा था, मेरा गौस, जोर से बोलो, मेरा गौस आज भी जिंदा है। तो मैं कह रहा था कि आज समाज को कहां ले जा रहे हो, मुआशरे को कहां ले जा रहे हो। ऐलान होता है जुम्मे के दिन मस्जिद के माइक से, अगर मैं गलत बोल रहा हूं बंदूक उठाओ गोली मार दो। किसको मारोगे? मेरे अलावा, हजरत के अलावा जिसको चाहो मार दो, मैं इजाजत देता हूं। ऐलान होता मस्जिद के माइक से, इमाम साहब ऐलान करते हैं, हजरत एक साहब आए हुए हैं, उनकी बच्ची की शादी है, आप हजरात से जो हो सके आप उसकी मदद कर दीजिए। बोलो ऐलान होता है क्या? अरे बोलो होता है क्या? क्यों? कौन है इसका जिम्मेदार? आज इन्हीं सवालों का जवाब देना है, उसके बाद तुमको अपने घर जाना है। बड़ी मेहनत से जलसा किया है, आज तुमको मैसेज देना है, तकरीर नहीं करनी, बात करनी है। दुखती रगों पर हाथ रखना, बोल कौन है इसका जिम्मेदार? किसने बेटी के बाप को मस्जिद के दरवाजे पर खड़े होकर भीख मांगने पर मजबूर किया?
कौन है वो? किसके ऊपर इसकी जिम्मेदारी है? तुमको मेरे सवाल का जवाब देना होगा, जवाब देना होगा। सोशल मीडिया का जमाना है, देखो दुनिया कहां जा रही है। आज हमारी बेटियां आंख से आंसू आ जाते हैं। मेरी बेटियां पहले गैरों के साथ भागने पर मजबूर हो रही है। बोलो, इसका जिम्मेदार कौन है? किसने गलत कदम उठाने पर बेटियों को, बहनों को, कौम की बच्चियों को मजबूर किया? जिम्मेदार कौन? किसके ऊपर इसकी जिम्मेदारी है? आज तुमको जवाब देना होगा, आज तुमको बताना होगा। मेरे सवाल का जवाब दो, जिम्मेदार कौन, किसके ऊपर जिम्मेदारी? आपने मजाक समझ लिया है। सारी दुनिया एक प्लेटफॉर्म पर आ रही है और आज मुसलमान बिरादरियों में बटा हुआ है। क्यों भाई? कब तक, कब तक ये होता रहेगा? आज लोग बोल रहे हैं आगे बढ़ो, मैं कहता पीछे हटो। मैं आईना दिखा रहा हूं, पूछो जो बूढ़े लोग हैं, ज़ईफ लोग हैं, उनसे पूछो, आज से बीस साल पच्चीस साल पीछे हटो। अगर मोहल्ले का कोई बुजुर्ग बाप चचा अगर रास्ते में कुर्सी लगाकर बैठा रहता तो मोहल्ले का कोई नौजवान सामने से जाने की हिम्मत नहीं करता। बोलो, गलत बोल रहा हूं या सही? बूढ़े लोग हैं, बताए क्या मैं सही बोल रहा हूं या गलत? हिम्मत नहीं करता। क्यों? मेरा बाप बैठा है, मेरा चचा बैठा है, मेरा दादा बैठा है, ये था आदाब, ये था एहतराम। और आज लोग कह रहे हैं दुनिया तरक्की पर है, चचा सामने बैठा है, भतीजा सामने में खैनी ठोक रहा है। भतीजा का कसूर नहीं है, चचा भी कह रहा है कि थोड़ा हमको भी खिलाना। बेअदब बदतमीज किसने बनाया? आपने बनाया। कहां गया वो अदब? कहां गया वो एहतराम? कहां गई वो इज्जत? क्यों तुम नारा लगाने के लिए पैदा हुए हो? क्या मैसेज दोगे दुनिया को? दस्तारबंदी का जलसा है, बच्चे हाफिजे कुरान बने। जरा कुरान के एजाज को भी देखो। जब सुबह होती है, घर से दो बच्चे निकलते हैं। एक बच्चा वो जो स्कूल जाता है और एक बच्चा वो है जो मदरसा जाता है। दोनों बच्चे एक स्कूल जा रहा है, एक मदरसा जा रहा है, मगर जो बच्चा स्कूल जाता है जब तैयार होता है किताबों का बैग आगे लटकाता है या पीछे लटकाता है? बोलो ना भाई, तुम आगे या पीछे? पीछे। अगर बच्चा इंग्लिश मीडियम स्कूल का स्टूडेंट है, तैयार हुआ, किताबों का बैग लटकाया, अब घर से निकल रहा है, अपने बाप को इंग्लिश में बोलता है गुड मॉर्निंग पापा। बाप बहुत खुश है कि मेरा बेटा इंग्लिश बोल रहा है, गुड मॉर्निंग पापा और पापी। बाप पापा हुआ तो माँ पापी हुई, उसी के वजन पर, उसी की जबान में कि पापा गुड मॉर्निंग, आप दिन में सही रहिए चाहे शाम को दुनिया से तशरीफ ले जाइए। गुड मॉर्निंग का यही ना तर्जुमा है। किसी के बाप का इंतकाल हो जाए, उसके घर में सुबह सुबह जाइए और उसके बेटे को बोलिए गुड मॉर्निंग, देगा सरिया के कि बाप का जनाजा रखा हुआ कहता है गुड मॉर्निंग। मगर खुदा की कसम मजहब इस्लाम पे कुर्बान जाओ, गम हो तो अस्सलाम वालेकुम, खुशी हो तो अस्सलाम वालेकुम। जवाब नहीं है इस्लाम जैसे मजहब का। तुम इस्लाम को पढ़ो, तुम जवाब नहीं दे सकते। ये वक्त नहीं है दूर करने का, इसलिए कि हमारा मजहब नफरत की नहीं मोहब्बत की तालीम देता है, मोहब्बत की तालीम देता है। नौजवान लड़के कॉलेज में, स्कूल में, यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले लड़के, अगर तुम्हारा कोई दोस्त हिंदू हो, गैर मुस्लिम हो, उसको अपने करीब करो, उसको कहो दोस्त इस्लाम को समझो, मजहब इस्लाम को समझो, इस्लाम क्या है, करीब करो तुम उसको समझाओ इस्लाम क्या है, हमारा दीन क्या है, मजहब क्या है। कब समझाओगे? जब तुम समझोगे। उसको करीब करो, दोस्त इस्लाम को समझो। इस्लाम दहशतगर्दी का मजहब नहीं है, कुरान दहशतगर्दी की किताब नहीं है, मुसलमान दहशतगर्द कौम नहीं है। अपने दोस्त को, जो तुम्हारा दोस्त है, हिंदू है, उसको बताओ कि इस्लाम जैसा मजहब पूरी दुनिया में नहीं है, कुरान जैसी किताब पूरी दुनिया में नहीं है, अब मुसलमान जैसी कौम पूरी दुनिया में नहीं है। यह कब कहोगे? जब तुम्हारे हाथ में ताश नहीं बल्कि कुरान होना चाहिए। यह कब कहोगे? जब रास्ता चलते तुम गाना नहीं गाओगे बल्कि मुस्तफा पर दरूद सलाम पढ़ते जाओगे। यह कब कहोगे? जब तुम्हारे हाथ में शराब की बोतल नहीं होगी, तुम्हारे हाथ में हदीस के औराक।
तब तुम्हें कहने का हक है, करीब करो। वो कहेगा कैसे कैसे तुम कहते हो कि इस्लाम दहशतगर्दी का मजहब नहीं, मुसलमान दहशतगर्द कौम नहीं। आप उसको समझाइए। आप वजू बनाते हैं, बोलो ना भाई, वजू बनाते हो कि नहीं? हाँ वहां बोलो ना। अगर हम पूछे कि ऐशा में कितने लोग वजू बनाए थे, दिन में तारा नजर आएगा। नमाज की तौफीक नहीं और समझ नहीं है कि जन्नत मेरे बाप की जागीर है। हम सुन्नी है, फरिश्ते कहेंगे सुन्नी है, अच्छा शराब पीता था सुन्नी है, जन्नत में जा। सुन्नी है, जुआ खेलता था जन्नत में जा। सुन्नी है, मजार पे चादर चढ़ाता था ना, अच्छा अच्छा जन्नत में जा। इतनी पिटाई होगी ना तुम लोगों की, इतनी पिटाई होगी, जन्नत को क्या समझ लिया आसान है। गौसे पाक से किसी ने कहा था ईद के दिन कि सरकार गौसे पाक से कि आपको तबीब भाई आप सोएंगे तो पूरी कौम सो जाएगी। हाँ, बहुत संजीदा होकर सुन रहे हैं तबीब भाई, गौर सुनो गौर से। गौसे पाक से किसी ने कहा था कि ईद मुबारक हो। क्या कहा था? ईद मुबारक हो। गौसे पाक के आंख में आंसू आ गए, कहा कि मुबारकबादी क्यों दे रहे हो मुझको, मैं तो उस दिन मुबारकबादी तुम्हारी कबूल करूंगा।